अगर आपके पास Redmi K50i या K40s या Redmi कोई और फ़ोन है तो उसके अंदर आप face lock को किस तरीके से रिमूव कर सकते हो, आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं जैसे स्क्रीन को ऑफ़ करके ऑन करूँगा तो यहाँ पर ये मेरे फेस को देख के और यहाँ पर स्क्रीन को अनलॉक कर देता है। तो इसको हम किस तरीके से रिमूव कर सकते हैं, इसको रिमूव करने के लिए सबसे पहले हमको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। फिर उसके बाद हमें यहाँ से नीचे जाना है। नीचे आने के बाद ऑप्शन शो होगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इस पर टैप कर लेना है। फेस अनलॉक पे टैप कर लेना है। आपका जो भी स्क्रीन लॉक पैटर्न पासवर्ड हो उसको यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। यहाँ पर मैंने अपना नेम ऐड कर रखा था फेस पे, आप जैसे टैप करोगे आप देख सकते हो। अगर यहाँ मैंने अपना अपना नेम ऐड नहीं करा होता तो यहाँ पर फेस का ऑप्शन शो होता। तो हम इसे रिमूव करना है तो यहाँ पर मैंने जैसे नेम ऐड कर रखा है इस पर टैप कर लेना है और यहाँ पर डिलीट फेस डाटा इस पर टैप करके ओके कर देना है। जैसे ओके करोगे उसके बाद आप स्क्रीन को लॉक करोगे और यहाँ पर देखोगे आपका face lock का ऑप्शन शो हो नहीं होगा। आप देखते हो यहाँ पर आपका face lock का ऑप्शन शो नहीं होगा, यानी कि आपका face lock है वो रिमूव हो चुका है। तो इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर भी face lock को रिमूव कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।